तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम आपको लेडीज़ पैंट की कटिंग करना सिखाएँगे, जिस पैंट में फुल लास्टिक डाला जाता है, बिना बेल्ट वाली पैंट की कटिंग करने का तरीका बताएँगे। तो दोस्तों, ये देखिए, हमने इसके लिए दो मीटर कपड़ा ले लिया है, ठीक है? तो दो मीटर कपड़े में हम आपको कटिंग करना सिखाएँगे, जिसमें फुल लास्टिक होता है, वही पैंट की कटिंग बताएँगे। तो ये देखिए, फोल्ड वाली साइड ये है और ये खुली वाली साइड हमारी साइड में है दोस्तों। एक बार ध्यान से देख लें आप, इस तरीके से ये देखिए। तो आप कपड़े को इस तरीके से रखेंगे, इस तरीके से। अब देखिए क्या करते हैं, साइज़ साथ में बताऊंगा आप मैं आपको। तो सबसे पहले दो इंच आप नेफे के लिए छोड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद ये देखिए दोस्तों, दो इंच हमने नेफे के लिए निशान लगा दिया। जब हम इलास्टिक डालेंगे तो हम आसन के लिए बाद में बताएंगे, पहले आपको लेंथ का निशान लगा कर दिखा देते हैं। तो इसकी साढ़े पैंतीस इंच लेंथ है इसकी, thirty five and half inch. तो ये देखिए इस तरीके से हम सीधा रखेंगे, जो हमने ऊपर से नेफे का मार्क लगाया है वहाँ से इंची टेप को रखेंगे हम। और thirty five thirty five and half inch यानी साढ़े पैंतीस इंच इसकी लेंथ है, लंबाई है। तो ये देखिए उसके हम मार्क लगाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों हम लगाएंगे करीब छत्तीस इंच, ठीक है, थर्टी सिक्स, क्योंकि हम आधा इंच बढ़ाकर रखते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा क्यों बढ़ाते हैं। तो जितनी भी लंबाई होती है टोटल तैयार, उससे हम आधा इंच बढ़ाकर रखेंगे, ठीक है। क्योंकि हम जब सिलते हैं दोस्तों, सिलते टाइम हमारी पैंट करीब आधा इंच कम भी हो जाती है। आप इस चीज़ को चेक कर लेना। तो जब हम सिलाई लगाते हैं तो इसी मार्क से कपड़े को मोड़ते हैं। अगर हम आधा इंच बढ़ाकर नहीं रखेंगे तो ये वाला मार्क हमारा इससे मोड़ेंगे तो हमारी पैंट आधा इंच कम हो जाती है। उसके बाद ये देखिए दोस्तों, हम नीचे मोहरी के, के लिए जो फोल्ड करेंगे, फोल्ड करने के लिए करीब हम दो इंच कपड़ा छोड़ते हैं नीचे। आप चाहे ज़्यादा भी छोड़ सकते हैं, मगर मैं डेढ़ इंच कपड़ा छोड़ रहा हूँ, ज़्यादा चौड़ा नहीं रखना है इसको मुझे। तो टोटल तैयार जो लेंथ इसकी साढ़े पैंतीस इंच है, तो छत्तीस इंच का मार्क लगाया, बाकी ये वाला। उसके बाद ये देखिए मैंने डेढ़ इंच का मार्क लगाया है। तो ये हमारा फोल्ड करने के लिए हो गया। अब हम आपको ऊपर का फार्मूला बताते हैं आसन के लिए। तो दोस्तों ये देखिए, इसको हम आसन के लिए, ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम ये हमने नेफे के लिए जो लगाया है, इसको हम यहाँ से एक मार्क लगाएंगे, इससे आपका सीधा निशान आएगा बिल्कुल, और एक मार्क आप आगे जाके लगा लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों इसकी छत्तीस इंच कमर है, थर्टी सिक्स कमर है इसकी। तो हम इसको सबसे पहले हम इस मार्क को स्ट्रेट कर देंगे इस तरीके से दोस्तों। ये देखिए इसको हमने स्ट्रेट कर दिया दोस्तों। अब छत्तीस इंच की कमर है दोस्तों, तो हम कमर के लिए दोस्तों लगाएंगे, ये देखिए हम करीब ये देखिए तेरह इंच का निशान लगाएंगे, ठीक है। अगर आपकी तैंतीस से लेकर चौंतीस कमर तक है तो आप साढ़े बारह इंच का निशान लगाएं, और छत्तीस से लेकर अड़तीस कमर तक है तो आप तेरह इंच आसन का निशान लगाएं, ठीक है। क्योंकि पल्ले छोटे बड़े काटेंगे इसके, हम बैक को बढ़ाकर काटेंगे दोस्तों। तो मैंने इसके लिए तेरह इंच का आसन का निशान लगाया है दोस्तों। अगर आपकी छत्तीस से कमर है कम है तो आप साढ़े बारह इंच का भी लगा सकते हैं। अड़तीस तक कमर है अगर आपकी तो आप तेरह इंच का ही निशान लगाएँ। चौंतीस से लेकर अगर आपकी तैंतीस चौंतीस कमर है तो आप साढ़े बारह इंच का आसन का निशान लगाएं। और छत्तीस से लेकर अड़तीस तक कमर है अगर आपकी थर्टी एट तक है तो आप तेरह इंच का आसन का निशान लगाएं। आप साढ़े बारह भी लगा सकते हैं इसमें। तो मैंने तेरह इंच का निशान लगाया है क्योंकि हिप ज़्यादा है इसकी।
तो अब ये देखिए तो हमने तेरह इंच का आसन का निशान लगा दिया है। ये लिए फुल लास्टिक वाली पैंट है, पजामा भी कह सकते हैं इसको आप, वैसे तो ये पजामा ही कहलाता है। तो अभी ये देखिए हम किनारे किनारा छोड़ करके आगे के लिए मार्क लगाएंगे। थाई कितनी रखना है वो भी हम आपको बता देते हैं। तो ये फ्रंट पल्ले काट रहे हैं दोस्तों हम। तो ये देखिए दोस्तों इसकी कमर छत्तीस इंच है, तो छत्तीस का एक चौथाई भाग नौ इंच होता है, एक बटा चार नौ इंच होता है। तो हमने एक नौ इंच का निशान लगाया है किनारा छोड़ करके यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। ये हमने कमर का एक चौथाई भाग निशान लगाया है। अब यहाँ से हम ये देखिए तीन इंच और आगे लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए ये तीन इंच का निशान लगा दिया हमने यहाँ पर। उसके बाद ये देखिए ये हमारा नौ इंच का हो गया और ये तीन इंच का हो गया एक्स्ट्रा। उसके बाद हम डेढ़ इंच का और एक मार्क लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए तो ये हमने डेढ़ इंच का मार्क लगा दिया दोस्तों। तो अब ये देखिए ये नौ इंच का मार्क हो गया कमर का एक बटा चार, और ये तीन इंच का हो गया ये वाला, और ये आगे हमने इससे इससे आगे को हमने ये तीन इंच का रखने के बाद और ये वाला हमने डेढ़ इंच का रखा है, ठीक है। आगे के लिए हम गोलाई देंगे यहाँ से। तो ये देखिए दोस्तों अब जितना ये ये देखिए डेढ़ इंच से पीछे वाला जो निशान है इसको हम नाप लेंगे एक बार। तो ये जितना भी आ रहा है, ठीक है, जितना भी करीब ये बारह इंच आ रहा है इस मार्क तक, यहाँ तक, यहाँ से, तो हम यहाँ से भी बारह इंच का निशान लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए जितना ये आ रहा है ये वाला जो हमने चौक से मार्क लगाया है एंड में, यहाँ तक नाप लेंगे, जितना भी आ रहा है इसका हम एक मार्क लगाएंगे। ये हमने इसलिए लगाया है क्योंकि हमारा ये वाला मार्क बिल्कुल सीधा आएगा, ठीक है। आप चाहें तो ऊपर का निशान ना लगाएं, इस तरीके से सीधा लगा निशान लगा सकते हैं आप ये। उसके बाद ये देखिए दोस्तों ये हमने इसको मार्क लगा दिया है यहाँ पर। तो अब ये देखिए दोस्तों हम इसकी गोलाई देंगे इस तरीके से, ये हमारी कटिंग होगी यहाँ से इस तरीके से। तो ये हम गोलाई देंगे इस तरीके से। तो अब देखिए दोस्तों हम आपको एक चीज़ और बताएं। तो अब ये देखिए अब ये टोटल कितना बन रहा है, अब ये टोटल नाप लें आप इस मार्क तक, ठीक है, जो हमने गोलाई दी है वहाँ से और यहाँ से। तो ये ये देखिए करीब इस यहाँ पर ये साढ़े तेरह इंच था, साढ़े तेरह इंच का आप हाफ कर लेंगे जितना ही बनता है। यहाँ पर टोटल जितना भी हो दोस्तों तो उसका आप हाफ कर लें, ठीक है। तो ये पौने सात इंच बनेगा। आप इस तरीके से भी इंची टेप से चेक कर सकते हैं इस तरीके से, इस तरीके से। अब ये जितना भी आएगा तो उसका हाफ हो जाएगा। तो ये देखिए करीब पौने सात इंच आ रहा है, ठीक है, ये वाला निशान। अब ये देखिए दोस्तों जितना यहाँ पर आ रहा है उतना ही हम नीचे के लिए रखेंगे। ये देख लें एक बार, इसका हाफ करेंगे जितना भी टोटल बन रहा है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। तो अब हम ये देखिए जितना भी टोटल हाफ हो गया उसका, तो उसका हम हाफ निशान यहाँ लगाएंगे मोहरी के पास। देख लें ध्यान से दोस्तों एक बार। तो फिर हम किनारा छोड़कर चौक से निशान लगाएंगे। तो जो ऊपर पौने सात इंच आ रहा था दोस्तों, तो यहाँ से यहाँ तक हम वही पौने सात इंच का एक मार्क लगाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए पौने सात इंच का हमने मार्क लगा दिया है। जितना भी ऊपर था उसका हाफ जितना भी होता है वो हम यहाँ पर लगाते हैं। उसके बाद दोस्तों इसकी चौदह इंच मोरी है, ठीक है। तो चौदह इंच का आप हाफ करेंगे सात इंच, फिर सात का हाफ करेंगे साढ़े तीन इंच। तो यानी मोहरी को एक बटा चार करेंगे, चौथाई भाग करेंगे मोहरी का भी।
तो ये देखिए, अब हम यहाँ पर जितना भी होगा, जिसे हम मोहरी को पहले हाफ़ करेंगे, जिसे चौदह इंच मोहरी है तो चौदह का हाफ़ होता है सात और सात का हाफ़ होता है साढ़े तीन इंच। तो ये देखिए दोस्तों, उस यहाँ से हम साढ़े तीन इंच का एक मार्क लगाएँगे, ठीक है? मोहरी का चौथा ही भाग, ये देखिए तो साढ़े तीन का निशान ये लगा दिया हमने इस वाले निशान से आगे के लिए। और दोस्तों, साढ़े तीन इंच का ही हम बैक निशान लगाएँगे, ठीक है? तो जब हमारे बीच, ये, ये देखिए बीच वाले से हम ये अब इधर के लिए भी साढ़े तीन इंच का ही लगाएँगे हम। तो मोहरी को हाफ़ करें, फिर उसका उसका दोबारा फिर हाफ़ करें। अब ये देखिए साढ़े तीन दूनी सात इंच हो गया, ठीक है? तो ये टोटल सात इंच हो गया, मोहरी का हाफ़ आ गया निशान ये, चौदह इंच मोहरी तैयार है। तो ये दोनों साढ़े तीन तीन इंच के निशान लगाए हमने, ये देखिए तो अब ये सात इंच हो गया टोटल, ठीक है? तो ये टोटल सात इंच मोहरी का हाफ़ हो गया। अब ये देखिए दोस्तों क्या करेंगे हम, तो सेफ फंटी लेंगे, इस तरीके से हम यहाँ से रखेंगे ऊपर से। और ये देखिए जो हमने मार्क लगाया है, जो साढ़े तीन वाला बाहर के लिए, उससे हम मिलाएँगे, इस तरीके से एक मार्क लगाएँगे। तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। मैं और दोस्तों मेरे चैनल का नाम है AkeeL fashion designer. अगर आप आप पहली बार आए हैं मेरे चैनल पर, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ये देखिए दोनों हमने मार्क उसको उठाकर सीधे कर दिए हैं, मार्क लगा दिया है हमने। तो अब ये देखिए दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ से हम करीब तीन इंच का एक मार्क लगाएँगे, ठीक है। ये भी अब ये बहुत समझने वाली बात है, इसको भी ध्यान से देखें। तो हमने ये तीन इंच का एक मार्क और लगाया है यहाँ से। तो देखिए अब हम नीचे के लिए जाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ से लेकर हम चार से लेकर पाँच इंच तक एक मार्क और लगाएंगे ऊपर के लिए। तो ये करीब मैंने पाँच इंच का मार्क लगाया है। तो ये देखिए इसको भी हम स्ट्रेट करेंगे। अब हम आपको बताएंगे हमने मार्क क्यों लगाए हैं। दोस्तों आपको ये देखिए ध्यान से देखना होगा यहाँ पर आपको। तो ये देखिए फंटी को इस तरीके से रखेंगे अंदर वाली साइड में, ये देखिए ऊपर से नहीं नीचे से। तो ये हमने बीच में जो मार्क लगाए यहाँ से रखना है फंटी को और यहाँ मिलाना है इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों, तो ये देखिए थोड़ा सा करीब आधा इंच अंदर को एक मार्क और आएगा, ठीक है। ये देखिए अंदर वाले मार्क से आपको कपड़े की कटिंग करना है। तो एक मार्क आप इधर से भी लगाएंगे यहाँ से इस तरीके से, ये इन दोनों निशान से मिलाएंगे। ये देखिए जो अंदर वाले मार्क जो हमने बाद में लगाए उन्हीं से मिलाना है इस तरीके से। तो ये बीच में हमारा ये देखिए और अच्छा शेप आ जाएगा पैंट का। तो इस तरीके से हमें अंदर वाले मार्क से कटिंग करना है दोस्तों, ठीक है। ये हमें बाहर वाले मार्क से नहीं करनी है, अंदर वाले मार्क से कटिंग करनी है हमें। जो हमारे निशान अंदर के लिए आए हैं उनसे कटिंग करना है दोस्तों हमें। तो दोस्तों ऐसी मैं लेडीज़ जेंट्स की कटिंग स्टिचिंग की बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आता हूँ आपके लिए। तो आप मेरे चैनल पर आज जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे वीडियो के लिंक्स दिए मैंने। तो ये देखिए यहाँ भी हम सेप पट्टी लगाएंगे, थोड़ा ऊपर को उठाकर रखेंगे, ये हमारी हिप वाली जगह है। तो हम इसकी कट करेंगे दोस्तों। दोस्तों हम कुर्ता पैजामा की कटिंग स्टिचिंग की बहुत सारी वीडियो आपको मिल जाएंगे, पैंट शर्ट की कटिंग स्टिचिंग, लेडीज सूट की बहुत सारे वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किए हैं। तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाकर।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ से हम थोड़ा बाहर की ओर काटेंगे। यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से करीब दो सूत या आधा इंच करीब बाहर को काटेंगे, करीब इस तरीके तिरछा करके बाहर की ओर। ध्यान रखें इस चीज़ का, ये चीज़ बहुत समझने वाली है दोस्तों, इसको बाहर को काटा करें हमेशा आप। तो ये देखिए दोस्तों, हमने एक साइड में फ्रंट पल्लों को कट कर दिया है। तो ये देखिए अब जो हमारी पजामे में जो साइड वाली साइड होती है, जहाँ से हम पॉकेट लगाते हैं, साइड पॉकेट, वहाँ से कटिंग करना शुरू की हमने अब। तो इस तरीके से हम नीचे तक कट कर देंगे। अंदर वाली साइड से जो हमने मार्क बाद में लगाए थे, ये क्रॉस के लिए देखिए। अब यहाँ भी थोड़ा सा बाहर को कट करेंगे। तो अब ये देखिए दोस्तों, हम बैक पल्ले काट कर दिखाएंगे आपको। तो ये हमारे फ्रंट पल्ले कट चुके हैं। तो ये देखिए, अब हम बैक पल्ले को बिछाएंगे इस तरीके से। तो ये सीधी साइड अंदर है इसकी। तो ये देखिए, हमने इसको सही तरीके से इसको रख लिया है कपड़े को। अब हम फ्रंट पल्ले को इसके ऊपर रखेंगे दोस्तों। तो ये देखिए, खुली वाली साइड हमारी साइड में है, किनारे वाली साइड। तो इस तरीके से ऊपर से बिल्कुल बराबर रखेंगे। और ये नीचे वाली बैक का कपड़ा जो है, इसका किनारा हम थोड़ा एक्स्ट्रा रखेंगे, क्योंकि हमने फ्रंट पल्ले में किनारे को कट किया था दोस्तों। तो ये देखिए, जहाँ से पॉकेट लगती है हमारे पजामे में, वहाँ से हम ये बैक का कपड़ा एक्स्ट्रा रखेंगे। अभी देखिए, आप मोहरी को किस तरीके से बिछाएंगे, इस तरीके से रखेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप चेक कर लें, आड़ा तिरछा ना हो, बिल्कुल जहाँ पर सीधा हो, कपड़े में बल नहीं पड़ना चाहिए। जहाँ बल नहीं पड़ेगा वहीं पर आपको मोहरी को पकड़ कर रखना है। ये देखिए, तो आप चेक कर लें एक बार, इस तरीके से बिछाएंगे। ये देखिए, बीच में बल नहीं पड़ना चाहिए कपड़े में। तो इस तरीके से ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से रखेंगे हम। अब हमने फ्रंट पल्ले को उसको बैक के ऊपर रख दिया है दोस्तों। सबसे पहले अब क्या करेंगे, तो ये देखिए, हम इस तरीके से एक मार्क और लगाएंगे। जो हमारा मोहरी पर जो हमारा मार्क लगा था ऊपर से, तो ये हम बैक पल्ले पर इस तरीके से कपड़ा उठाकर मार्क लगाएंगे नीचे से लेकर, ठीक है। तो उसके बाद ये देखिए, अब हमें यहाँ से ये देखिए, इस मार्क को भी हमें स्ट्रेट कर देना है, इस मार्क को भी हमने स्ट्रेट कर देना है, ठीक है। तो अब ये देखिए, यहाँ से ये देखिए, यहाँ से हम डेढ़ इंच आगे के लिए एक्स्ट्रा मार्क लगाएंगे, ठीक है। जो हमारा फ्रंट पल्ला जो है उससे हम बराबर से जो हमारा कट किया हुआ है, यहाँ हम बैक को डेढ़ इंच बढ़ाकर रखेंगे मोहरी के पास से। ये हम एक्स्ट्रा काटेंगे करीब डेढ़ इंच, ठीक है, वन एंड हाफ इंच बढ़ाकर रखेंगे यहाँ से। अब ये देखिए, आप यहाँ आ जाते हैं, यहाँ से हम बैक को ढाई इंच बढ़ाकर काटेंगे। यहाँ से हम आप ढाई इंच बैक बढ़ाकर रखें थाई के पास से, ठीक है। तो ये हम इसको भी स्ट्रेट कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, अब क्या करना है हमें, यहाँ से हम यहाँ से आपको हिप कितनी रखना है, ये भी आप प्रॉब्लम होती है आप लोगों को, तो आप यहाँ से करीब दो इंच बढ़ाकर रखेंगे यहाँ से, ठीक है। आप डेढ़ से लेकर दो इंच तक बढ़ा सकते हैं। आप दो इंच बढ़ाएं ज़्यादा अच्छा रहेगा, डेढ़ भी ठीक रहेगा। डेढ़ में भी पजामा टाइट नहीं होगा आप नहीं होगा आपका। तो इस तरीके से ये हम दो दो इंच के एक मार्क लगाएंगे यहाँ पर। यहाँ से लेकर जो हमारे फ्रंट पल्ले कटे हुए हैं वहाँ से दो इंच का निशान लगाएंगे। तो इस तरीके से ऊपर से मार्क पर रखेंगे और नीचे से थोड़ा सा बढ़ाकर रखेंगे आगे के लिए। ये देखिए, फट्टी को हमने इस तरीके से सीधा रखना है पहले। अब ये देखिए, नीचे वाली फट्टी का हिस्सा जो है हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे करीब आधा इंच आगे के लिए। देखिए, बाहर के लिए थोड़ा तिरछा करेंगे इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से देखिए, तो हमने ये नीचे वाला हमने जो मार्क है हमारा निशान से बाहर को आएगा। तो अब ये देखिए, हम इस तरीके से गोलाई बनाएंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर बैक को ढाई इंच बढ़ाकर रखनी है आपको। अब ये देखिए तो ये मार्क लगा दिया है हमने। अब इसको हम इस पट्टी से मिलाएंगे यहाँ से, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से हमने ये हमारी बैक बढ़ाकर काटना ही है हमें। अब ये देखिए जो हमने मार्क लगाए थे पहले फ्रंट पल्लू में, जो हमने बाद में ये वाले मार्क लगाए थे, तो अब यहाँ भी हम बैक पर कटिंग करेंगे इस तरीके से। इसके हम मार्क लगाएंगे दोबारा से, जैसे हमने फ्रंट पर लगाए थे बाद में। यहाँ से पट्टी को रखेंगे थोड़ी अंदर वाली साइड में। अब ये देखिए इस तरीके से अंदर को रखेंगे ऊपर, ये देखिए, और इस तरीके से एक मार्क और लगाएंगे। तो हम अंदर वाले मार्क से कटिंग करते हैं दोस्तों। अब ये देखिए मैं ऊपर से कट करना शुरू करूँगा पैजामे को। तो इसको हम पैंट भी कहते हैं और पैजामा भी कह सकते हैं दोस्तों। यहाँ से हम ढाई इंच बैक बढ़ाकर रखेंगे, ठीक है, थाई के पास से ढाई इंच, टू एंड हाफ इंच। अब इसको हम अंदर वाले मार्क से कट कर लेंगे। इस तरीके से नीचे तक कट करते हुए जाएंगे दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके से अब यहाँ पर आने के बाद दोस्तों हम वही करीब दो सूत बाहर को तिरछा काटेंगे बाहर की ओर। ये देखिए जो हमारा दबाव होता है, जो हमारा अंदर मोड़ने के लिए, फोल्ड करने के लिए जो कपड़ा छोड़ते हैं हम, तो ये तिरछा कट करते हैं इस तरीके जो मैंने मार्क लगाया है। फ्रंट पल्लू में भी इस तरीके से बाहर को काटा जाता है, बैक में भी इस तरीके से बाहर को कटिंग करते हैं, ठीक है। तो मेरा वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें मेरे वीडियो को। आप लाइक करते हैं दोस्तों हमारा हौसला बढ़ता है, तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर क्या करें। हम इतनी मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं, सिर्फ आपके ही लिए बनाते हैं दोस्तों, तो आपका भी दोस्तों फ़र्ज़ है प्लीज़ आप लाइक ज़रूर क्या करें। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह आप ज़रूर लाइक करेंगे मेरी वीडियो को देखकर और आपको पसंद भी आएगी। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना whatsapp number भी दिया है, वहाँ पर जाकर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मुझसे, कुछ भी बात पूछ सकते हैं कटिंग स्टिचिंग से संबंधित, तो वहाँ पर आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा, आपको फ़ौरन रिप्लाई दिया जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों कटिंग हो चुकी है। Thanks for watching video.